नमस्कार प्यारे साथियों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel quality education में और मैं हूं पदम सिंह। तो प्यारे मित्रों, अपना औसत चल रहा है और आज अपन को औसत में बहुत ही इंपॉर्टेंट बात करनी है। आज का कॉन्सेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, आपको तसल्ली से समझना है, ठीक है। तो पूरी एकाग्रता के साथ में जुड़ जाइए और ये कॉन्सेप्ट समझने के बाद में, क्यों? क्योंकि इसी कॉन्सेप्ट में थोड़े टफ लेवल के क्वेश्चन बनने की संभावना रहती है और ऐसे ऐसे क्वेश्चन जिनको यहाँ से लगा के यहाँ तक सॉल्व करने में जगह चाहिए, वो क्वेश्चन आपका चुटकियों में सॉल्व हो जाएंगे, क्योंकि अपन इसके बेस को जानेंगे, ठीक है। तो प्यारे मित्रों, शुरू करते हैं इस कॉन्सेप्ट को समझना। एक एग्जाम्पल मैं लेता हूं, आप समझें। जैसे कोई सा भी आप ले लो, जैसे पांच संख्याएं हैं, एक, दो, तीन, चार और पाँच, ठीक है। मित्रों एक बात बताओ, औसत का मतलब क्या होता है? मैंने आपको समझाया था, औसत मतलब एवरेज। औसत का मतलब है कि छोटी बड़ी यानी अलग अलग जो राशियां होती हैं उन राशियों को समान कर देना। समान करने के बाद में हर राशि के हिस्से में जितना अमाउंट आता है वो उनका औसत है, ये आप जानते हैं, ठीक है। जैसे दस लोग हैं, उनके अपने अलग अलग प्राप्तांक हैं, लेकिन उनके औसत प्राप्तांक है पंद्रह। तो इस बात का मतलब ये है कि उनके सबके अंकों को बराबर कर दिया जाए तो हर व्यक्ति के हिस्से में पंद्रह अंक आते हैं। समझ गया आप? इतनी सी बात है। सुनिए तो प्यारे मित्रों, एक, दो, तीन, चार और पांच संख्याएं हैं। संख्या आप कुछ भी ले लो, just like twenty and ten and fifteen and twenty five and five. ये मानो कि आपकी तीन और दो पांच संख्याएं। कितनी संख्याएं? पांच। अब समझना है ना, ये पांचों संख्याएं तो अपने आप में छोटी बड़ी है ना, बिल्कुल ठीक है। अब अपन क्या करते हैं, इन संख्याओं का औसत लेते हैं। ये तो अभी तो छोटी बड़ी है, बिल्कुल। औसत लेने का मतलब है इन संख्याओं को यानी प्रत्येक को समान कर देना। कैसे? ये पहली, ये दूसरी, ये तीसरी, ये चौथी और ये पांचवी। वैसे संख्याओं को समान करने का तरीका आप समझते हैं, राशियों का योग बटे में राशियों की संख्या, यानी बीस और दस तीस, पंद्रह, इन सबको जोड़ दो, एक दो तीन चार और पांच है, पांच का भाग दे दो, इनका योग हो जाएगा पिचहत्तर, है ना, पचास और पच्चीस पिचहत्तर, पिचहत्तर में पांच का भाग दोगे तो कितना आ गया पंद्रह, पंद्रह इनका औसत हो जाएगा। वो तरीका है। मतलब अपन ने छोटी बड़ी संख्याओं को इक्वल कर दिया तो हर राशि के हिस्से में पंद्रह आ रहा है। अपन इस चीज को प्रैक्टिकली समझते हैं। चलो अपन क्या करते हैं, पांच इसको देते हैं तो यहां पे कितना रह गया पंद्रह, और दस को पांच मिल गए तो ये भी पंद्रह हो गया, ये पंद्रह है ही, ये कितना पच्चीस, अपन दस दे देते हैं उसको तो पच्चीस हो गया पंद्रह, दस उसके गए तो वो भी हो गया पंद्रह। अब देखो सभी राशियां कितनी होगी, पंद्रह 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 पंद्रह, यानी कि अब औसत हो गया आपका पंद्रह। तो अब आप समझ पा रहे हैं कि औसत का मतलब है सब राशियों का समान कर देना, समान करने के बाद में प्रत्येक राशि के हिस्से में जो अमाउंट आता है वो औसत है।
मैंने आपसे यूं बोला नॉर्मली कि चार राशियों का औसत है चालीस, औसत क्या है चालीस। तो आपके माइंड में तस्वीर कैसी उभरनी चाहिए? आप बोलोगे चार राशि, एक दो तीन और चार, चार राशि हैं। हालांकि ये छोटी बड़ी हो सकती हैं, लेकिन इनका औसत कितना है चालीस। इसका मतलब चारों राशियों को समान करने के बाद हर राशि के हिस्से में कितना आता है चालीस। इसके हिस्से में भी चालीस, चालीस, चालीस और चालीस। प्रत्येक राशि के हिस्से में कितना आता है चालीस आता है। मैंने कहा कि तीन राशियां हैं, एक दो और तीन, इनका औसत है पिचहत्तर। कितना है पिचहत्तर। तो आपके माइंड में ये विचार आएगा कि हालांकि ये तीनों राशियां जो है अलग अलग हो सकती हैं, कोई सौ है, कोई डेढ़ सौ है, कोई बीस है, ऐसे अलग अलग छोटी बड़ी हो सकती है, लेकिन जब तीनों राशियों को समान किया जाएगा तब हर राशि के हिस्से में पिचहत्तर आएगा। तभी तो कहा जा रहा है कि इनका औसत कितना है पिचहत्तर औसत है। क्या आप इस बात को समझ पाए? ठीक है, तो औसत का मतलब है सभी राशियों को समान कर देना। ठीक है, अब आप यहां पे समझो, मैं जो समझाना चाह रहा हूं वो देखो, पांच राशियों का औसत पंद्रह है। अब आप इस पे फोकस करना इस लाइन पे ना, ठीक है। पांच राशियों का औसत कितना है पंद्रह है। ये सुनो, इस ग्रुप में एक नई राशि पंद्रह ऐड कर दी जाए, एक नई राशि जो कि पंद्रह है इस ग्रुप में जोड़ दी गई है, तो ग्रुप का नया औसत क्या होगा? एक बात बताओ, इसकी शक्ल कैसी है? पंद्रह के जैसी, पंद्रह के जैसी, पंद्रह पंद्रह पंद्रह, ये सब सेम शक्ल है कि नहीं है? सेम शक्लें हैं, इसका मतलब औसत फिर चेंज नहीं हुआ। यस और नो? ठीक है, औसत का मतलब है कि सेम शक्लों को बहुत सारी को बिठा दो, वही उनका औसत है। यहाँ पे सेम शक्लें पंद्रह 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 है ना, तो पंद्रह इनका औसत है। अब ये शक्ल ऐसी कि पंद्रह पंद्रह की पंद्रह है, पंद्रह आके बैठ गया तो औसत में क्या फर्क पड़ेगा? कोई नहीं। ऐसी एक और शक्ल ले आओ, ये लो साहब पंद्रह। अब बताओ, अब पहले तो पांच राशि थी, दो राशि और आ गई जिनमें से प्रत्येक पंद्रह है, तो अब औसत क्या हो गया? अब भी औसत पंद्रह है। लो साहब एक और पंद्रह आया तो औसत क्या होगा? अब भी पंद्रह है। एक और औसत, एक और पंद्रह आया, अब क्या औसत है? और भी पंद्रह है। कितने ही पंद्रह ले आओ ना, जितना औसत है, यानी औसत कितना है पंद्रह, औसत के समान तुम कितनी भी राशियां ऐड कर लो औसत में परिवर्तन नहीं होगा। क्यों होगा? क्यों क्यों नहीं होगा? क्योंकि वो सेम शक्लें सेम हो जाएंगी। औसत के मामले में यही तो होता है कि उनको बराबर करना है। ये सुनो तो प्यारे मित्रों आप बताओ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ राशि हो गई, और नौ राशियों का औसत कितना है? पंद्रह है। इसमें से दो राशि जिनमें से प्रत्येक पंद्रह है हटा दी जाती है। दो राशि जिनमें से प्रत्येक पंद्रह है, ये दो राशि पंद्रह पंद्रह, ये हटा दी जाती है। बताओ नया औसत क्या होगा? अब भी औसत तो पंद्रह ही है।
शेष राशियों में से तीन राशियां हटा दी जाती हैं जिनका योग, वो मान लो योग कह दे पंद्रह पंद्रह तीस और पंद्रह पैंतालीस, वो यूं कह दे कि तीन राशियां और हटा दी जाती हैं जिनका योग पैंतालीस है, नया औसत क्या होगा? वही पंद्रह होगा। फिर यहां पे दो राशियां ऐड की जाती हैं जिनका योग पंद्रह है, अरे सॉरी तीस है, तो आप कहोगे साहब वो मानो पंद्रह पंद्रह है, तो नया औसत क्या होगा? तो पंद्रह ही है। तो पंद्रह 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 ही पंद्रह, मतलब अब मैं समझाना चाह रहा हूं वो समझो, मतलब ये है कि एक संख्याओं का कोई ग्रुप है, ठीक है, उसका अपना कोई औसत है, औसत के समान कोई संख्या ग्रुप में आ जाए या फिर औसत के समान कोई संख्या, औसत के बराबर की कोई संख्या ग्रुप से बाहर चली जाए तो औसत में कोई परिवर्तन नहीं होता है। क्या आप इस बात को समझ पाए? बिल्कुल समझ पाए क्लियरली, ठीक है। तो ऐसी बात है। अब प्यारे मित्रों आगे समझना, जैसे कि ये लो अपना एक और पंद्रह था ना, ये लो वो अपना एक और पंद्रह, ठीक है, हाँ जी। अब देखो, अब समझना है ना जो मैं समझाना चाह रहा हूं, यानी कि औसत के समान अगर कोई राशि ग्रुप में ऐड होती है तो औसत कोई फर्क नहीं पड़ता, औसत के समान की राशि ग्रुप से बाहर जाती है औसत को कोई फर्क नहीं पड़ता। अब देखना एक दो तीन चार और पांच, राशियां कितनी है? पांच, इनका औसत कितना है? पंद्रह। एक छठी राशि जिसकी वैल्यू इक्कीस है ग्रुप में शामिल होती है, बताइए राशियों का नया औसत क्या होगा? चलो साहब एक नई राशि आई है, एक नई राशि आई है और वो कितनी है प्यारे मित्रों? वो है इक्कीस। बोलो कितनी है? इक्कीस। बताइए राशियों का नया औसत क्या होगा? क्या अब भी पंद्रह ही है? अब पंद्रह नहीं है क्योंकि इसकी शकल चेंज है। तो क्या करेंगे? औसत का मतलब है सबको समान कर देना। यहां पे आप एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट समझना, औसत का मतलब है सबको समान कर देना। इन पांचों राशियों ने उसको उसको बोला, क्या बोला कि भाई हे आने वाली राशि यानी इक्कीस, तुम हमारी शकल से मैच नहीं करती, तुम सबसे पहले हमारी शकल के जैसी बन जाइए। तो इक्कीस ने कहा कि तुम्हारी शकल से तो मैं छह ज्यादा हूं, यस और नो? भाई इक्कीस क्या बोलेगा कि तुम्हारी शकल तो पंद्रह की है और मेरी शकल तो इक्कीस की है, मैं तुमसे छह ज्यादा हूं। जब मैं तुम्हारी शकल का बनूंगा, या वो राशि बोलती है मैं जब मैं तुम्हारी शकल की बनूंगी तब मेरे छह मान तो जो है हटाना पड़ेगा, यस और नो, तभी तो जाकर के उनकी शकल मैच होगी। फिर उन्होंने कहा कि हाँ पहले आप शकल मैच करिए उसके बाद में बात करते हैं। अब बोले आपके पास कितना एक्स्ट्रा है? बोले छह एक्स्ट्रा है। तो वो सब में बांट दीजिए, एक दो तीन चार पांच, और अब छह लोग हो गए ना ग्रुप में, छह लोगों में इस छह को बांटना है, तो सबको एक एक मिल गया, एक एक किलो मिल गया मान लो, है ना। इसको भी मिला एक किलो, इसको भी मिला एक किलो, इसको भी मिला एक किलो, इसको मिला एक किलो, इसको मिला एक किलो, इसको मिला एक किलो, छह किलो कंप्लीट हो गया। अब ये हो गया सोलह है, सोलह है, सोलह है, सोलह है और सोलह है। बताओ नया औसत क्या है? सोलह है। देखो वैसे इसको करने का तरीका अलग होगा। अपन ऐसा करेंगे कि साहब राशियां कितनी है पांच, औसत कितना है पंद्रह, पंद्रह पाँच पिछहत्तर, इनका योग हो गया, नई राशि आ गई इक्कीस, ये हो गया फलां, ऐसे करके, ठीक है। चलिए वो अपन सब करेंगे, लेकिन पहले आप जो मैं कॉन्सेप्ट समझाना चाह रहा हूं, आपके अंदर औसत के प्रति जो समझ पैदा करना चाह रहा हूं प्यारे मित्रों, उसके लिए आप समझते जाएं चीजों को। अब देखो औसत, इन, अब इनकी शक्लें क्या लग रही है, सोलह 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 सोलह, तो नया औसत क्या हो गया, सोलह हो गया। अब बताओ यहां आकर के तुमने क्या बात नोट की, यहां आकर के तुमने ये बात नोट की कि देखो आने वाला कौन था, इक्कीस था ना, आने वाला कौन था, इक्कीस, यानी कि औसत से कोई बड़ा अमाउंट, क्या औसत से कोई बड़ी राशि और ग्रुप में शामिल होती है, औसत से कोई बड़ा अमाउंट ग्रुप में शामिल होता है तो ग्रुप का यानी समूह का औसत बढ़ जाता है। बढ़ता नहीं बढ़ता, उसने आकर के सबको एक एक दिया ना, तो नया औसत क्या हो गया, सोलह हो गया। ये चीज आपके माइंड में क्लियर हो गई, ठीक है। अब अपन आगे बढ़ते हैं, सुनना, अपन इसी एग्जाम्पल को आगे बढ़ाते हैं, सुनना है ना। अब इसको मिटा देते हैं, है ना। अब समझो एक दो तीन चार पांच, पांच राशियों का औसत पंद्रह है, पांच राशियों का औसत क्या है, पंद्रह है। एक छठी राशि जिसका मान नौ है, जिसका मान कितना है, नौ है, ग्रुप में शामिल होती हैं। बताइए ग्रुप समूह का या संख्याओं का नया औसत क्या है। एक बात बताओ, पंद्रह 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 बैठे थे, एक नया अमाउंट आ गया नौ, ये लोग मना तो कर नहीं सकते कि भाई तुम आ नहीं सकते, तो ये आ गया नौ, है ना। सबसे पहले इन्होंने बोला कि भाई उसका मान कितना है, नौ। नौ को बोला कि तुम हमारी शक्ल के समान होइए, तो नौ ने कहा फिर लाओ, मेरे पास तो नौ ही है, अगर तुम्हारे बराबर का आदमी मुझे बनाना है तो तुम थोड़ी थोड़ी मेरी हेल्प करो। तो इन सब लोगों ने थोड़ी थोड़ी हेल्प करी। चलो अपन हेल्प कैसे की, इसने भी एक दिया, इसने भी एक दिया, इसने भी एक दिया, इसने भी एक एक दिया और इसने भी एक दिया, सब ने थोड़ा थोड़ा दान किया इसको, एक एक दो तीन चार पांच, इसको पांच किलो मिल गया। ये सुनो, इसको पांच किलो मिलते ही ये नौ और पांच चौदह किलो का हो गया, ठीक है। और इसके पास कितने हो गए, इसके पास पंद्रह थे, एक गया तो चौदह, इसके पास भी एक गया तो चौदह, एक गया तो चौदह है, एक गया तो चौदह है। देखो सबका औसत, बेचारे अच्छे भले इनका औसत पंद्रह था, अब देखो चौदह हो गया। नुकसान हुआ कि नहीं हुआ, क्योंकि कमजोर आदमी आ गया ना इनके साथ में। तो इस मसले में आप क्या समझे, इस मसले में आप ये समझे हैं, क्या समझे कि समूह में औसत से कोई छोटा अमाउंट समूह में शामिल होता है। ग्रुप में संख्याओं के समूह में औसत से छोटी संख्या अगर समूह में शामिल कर दी जाए तो सबका औसत गिर जाता है। यस और नो, इतनी बात आपको कंप्लीट हुई, बिल्कुल ठीक है। चलिए अब प्यारे मित्रों अपन इससे आगे बढ़ते हैं। अच्छा, इसको प्रैक्टिकली क्वेश्चन में करने का तरीका वो मैं आपको बाद में बताऊंगा, उसका जो कैलकुलेशन कैसे करना वगैरह, लेकिन आप इस समझ को अपने माइंड में डालो, है ना। एक काम करते हैं, एक नेक्स्ट एग्जांपल लेते हैं, इससे थोड़ा डिफरेंट।
तो इससे अब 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 तक क्या समझे कि औसत के समान की संख्या औसत में शामिल होती है, औसत को कोई फर्क नहीं पड़ता। औसत के समान की संख्या अगर ग्रुप में शामिल होती है तो तो फर्क नहीं पड़ता। अगर औसत के समान की कोई संख्या ग्रुप से निकल जाती है तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन औसत से कोई बड़ी संख्या ग्रुप में शामिल हो जाए तो सबका औसत बढ़ा देती है, क्योंकि वो आकर के थोड़ा थोड़ा सबको देती है। और औसत से छोटी संख्या के ग्रुप में शामिल हो जाए तो बाकियों को लेने के देने पड़ जाते हैं, यानी सबका औसत गिर जाता है। अब एक चीज तुम समझो, जैसे कोई पांच राशि है, एक दो तीन चार पांच, ये सुनो, ये पांच व्यक्ति है, आप सपोज करो पांच आदमी है, है ना। इनका वजन, इनका अपना भार है, इनका अपना भार है, ये साठ किलो का है, ये पैंसठ का, ये सत्तर का, ये बयासी का, ये सौ किलो का है, ओवरवेट है, ठीक है। प्यारे मित्रों समझो, इनका अपना भार है, उस भार से अपन को कोई मतलब नहीं है, ठीक है ना। ये आदमी जस्ट सपोज that पैंसठ किलो का है। अच्छा, इनका अपना अपना औसत होगा, वो साठ, बासठ, पैंसठ, बयासी, तिरासी जो भी होगा, इनका औसत भार कैसे आएगा, सबका भार जोड़ दोगे, जोड़ दोगे ना, और एक दो तीन चार और पांच का भाग दे दोगे। मान लो औसत कुछ भी आया, मान लो औसत आया आपका छप्पन किलो, औसत भार छप्पन किलो आ गया, है ना, तो एक बार के लिए उसको आप रहने दो, ऐसे इनका औसत भार आ जाएगा। अब यूं कहा जाता है, सुनना आप तसल्ली से ना, ये एक समूह है, पांच व्यक्तियों के एक समूह में पैंसठ किलो वाल पैंसठ किलो भार वाला व्यक्ति बाहर जाता है और उसी के स्थान पे एक नया व्यक्ति पैंसठ किलो का आ जाता है, तो बताइए समूह का औसत भार में कितना परिवर्तन होगा? क्या कोई परिवर्तन होगा? नहीं। राशियों का योग बटे में राशियों की संख्या, यानी इस जगह से पैंसठ लिया गया था योग में, तो अब क्या हुआ है, पैंसठ गया तो पैंसठ वापस आ गया, तो अब भी तो औसत तो वही रहना है ना, रहेगा कि नहीं रहेगा? तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो आप क्या बोलोगे कि समूह में से जितना मान निकाला जाता है, यानी जो राशि निकाली जाती है, अगर उतनी ही राशि वापस समूह में ऐड की जाए तो समूह के औसत भार में कोई परिवर्तन नहीं होता है। समझे आप? अब अगली बात, ठीक है, अब ये पैंसठ किलो का गया था, ऐसे बोलेगा पांच व्यक्तियों के एक समूह में पैंसठ किलो वाले भार पैंसठ किलो भार वाले एक व्यक्ति की जगह एक नया व्यक्ति जिसका भार सत्तर किलो है वो शामिल होता है, तो ग्रुप का नया औसत कितना बढ़ जाएगा या कितना घट जाएगा या क्या वही रहेगा? अब आप देखो, यहाँ पे गड्ढा बन गया था पैंसठ किलो का। समझ पा रहे हो ना बात को? आज मैं सारी समझाऊं वो समझते जाओ, अपनी समझ विकसित करते जाओ। पैंसठ किलो का गड्ढा बन गया था, ये सब लोग देख रहे थे भाई ये गड्ढा बन गया, अपन सबका औसत गिर जाएगा। लेकिन एक नया व्यक्ति इसके जगह आया, वो आकर के बोला कि साहब हम आ गए हैं उनकी खाना पूर्ति करने के लिए, उनकी जगह लेने के लिए हम आ गए हैं। और इन्होंने पूछा आपका वेट कितना है, बोले हमारा वेट सत्तर है। तो हमारे भाई साहब तो पैंसठ के गए थे, तुम सत्तर के आए हो। अच्छा, अपने ग्रुप को पांच किलो का फायदा हुआ। क्या आप बात समझे ना? बिल्कुल। पांच किलो का फायदा कितने लोगों को हुआ है? एक दो तीन चार पांच। जब पांच पांच लोगों को पांच किलो का फायदा हुआ तो हर आदमी को एक किलो एक्स्ट्रा मिला, हर आदमी के मान में एक किलो का फर्क पड़ा। तो बताओ औसत कितना बढ़ जाएगा? औसत एक किलो बढ़ जाएगा। क्या इस बात में कोई आपको परेशानी है? नहीं। तो समझे तुम, एक बात तो ये समझे कि किसी समूह में जितना मान निकाला जाता है अगर उतना ही मान समूह में वापस शामिल हो तो समूह के औसत में कोई फर्क नहीं पड़ता। और अब क्या समझे कि जितना मान निकाला जाता है अगर उससे ज्यादा मान वापस समूह में शामिल हो जाए तो पूरे समूह का औसत भार बढ़ जाता है, औसत मान बढ़ जाता है। यस और नो? अब प्यारे मित्रों अगला कॉन्सेप्ट, पैंसठ के भाई साहब गए हैं, अगर अगला वाला आने वाला साठ का आ जावे तो प्यारे मित्रों नुकसान हुआ कि नहीं हुआ इस ग्रुप को? बिल्कुल। जैसे ही वो साठ किलो का व्यक्ति आया, बाकी सब लोगों ने बोला कि साहब हमारे जो भाई साहब गए थे वो तो पैंसठ के थे, अब तुम साठ के ही आए हो, हमारे पूरे ग्रुप को पांच किलो का नुकसान हुआ। हुआ कि नहीं हुआ? और पांच किलो का नुकसान जब पांच लोग वहन करेंगे तो हर आदमी को एक किलो का नुकसान होगा, होगा कि नहीं होगा? तो एक किलो सबका औसत गिर जाएगा। क्या ये बात समझ में आई? कहने का मतलब ये कि जब समूह में कोई मान जो है वो निकाला जाता है, उसके स्थान पे उससे अगर कम मान शामिल कर लिया जाए वापस समूह में, तो पूरे समूह का औसत भार क्या हो जाता है? गिर जाता है। यस और नो? चलिए, तो प्यारे मित्रों इस कॉन्सेप्ट को आप समझ पाए हैं, ठीक है। अब इसमें प्रैक्टिकली क्वेश्चंस को अपन को लेना है और क्वेश्चंस को अपन कैलकुलेटिव वे में करेंगे, अभी आप देखेंगे। चलिए एक सिंपल सा क्वेश्चन अपन लेते हैं आगे। देखिए तो प्यारे मित्रों ये है आपका क्वेश्चन, आप तसल्ली से समझना, बहुत बेसिक क्वेश्चन है, आप में से हर व्यक्ति इसको कर सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन आप जो है इसका तरीका देखें कि अपन कैसे करें तो ठीक रहेगा। नौ छात्रों के समूह की औसत उम्र बारह वर्ष है। एक नया छात्र जिसकी उम्र सत्रह साल है समूह में शामिल होता है। बताइए समूह की नई औसत उम्र क्या होगी? एक बात बताओ, नौ लोगों की औसत उम्र क्या थी? बारह। यानी सबको बराबर, सब सबकी उम्र को बराबर कर दिया जाए तो हर बच्चे के हिस्से में बारह साल आते हैं। तो ऐसे बच्चे बैठे एक दो तीन चार, ऐसे बच्चे बैठे नौ, बारह साल, बारह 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 साल ऐसे बैठे हैं। एक बात बताओ, अगर बारह साल का कोई बच्चा आकर के चुपके से पास में बैठ गया होता तो क्या आप शक्ल पहचान पाते? नहीं। सारे के सारे बारह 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 है तो वो भी बारह, तो पता ही नहीं चला। फिर एक और बारह का आया, फिर एक और बारह का आया, तो भी औसत में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। दो तीन ऐसे बारह बारह के उठ के चले गए तो भी आप पहचान नहीं पाए कि कुछ परिवर्तन हुआ है, है ना। लेकिन यहाँ पे बारह वर्ष की उम्र का व्यक्ति गया है कि स्थान पे सत्रह साल की उम्र का व्यक्ति आया है। ओ सॉरी, नहीं नहीं, आ, उनकी औसत उम्र बारह वर्ष है सबकी, लेकिन एक नया आदमी, नया बच्चा आया जिसकी औसत उम्र सत्रह है, तो वो तो सबका फायदा करेगा। फायदा कैसे करेगा? दो तरीके से अपन इस बात को समझते हैं। चलिए पहले प्रॉपर वे से सॉल्व करते हैं। छात्र कितने हैं? नौ की औसत उम्र है बारह, औसत उम्र है बारह वर्ष। बोलो छात्र कितने हैं? नौ, औसत उम्र बारह वर्ष है, तो योग क्या होगा? बारह नम एक सौ आठ, यही होता है ना, नब्बे आठ दोनों बिल्कुल सही है। नौ छात्र थे, इनका औसत उम्र बारह वर्ष था, तो इनका योग हो गया एक सौ आठ। ठीक है, एक नया छात्र आया है, दसवां नया छात्र। नया छात्र वो कितने वर्ष का है? सत्रह वर्ष का है। आप समझ पा रहे हैं ना, सत्रह वर्ष का है वो छात्र। अब एक बात बताओ, छात्र कितने हो गए? पहले तो नौ थे, अब एक आ गया, दस हो गए। अब दस छात्रों का योग क्या हो जाएगा? दस छात्रों की आयु, उम्र है ना, उम्र का योग बताओ कितना हो जाएगा? जब नौ छात्र थे तो योग कितना था? एक सौ आठ, और दसवां सत्रह साल का आ गया तो कितना हो गया? सात सात चौदह पंद्रह का पांच हासिल का एक, एक एक दो, एक सौ पच्चीस वर्ष। ये सुनो, एक सौ पच्चीस वर्ष जो है अब दस छात्रों की औसत का मतलब मतलब उम्र का योग हो गया। औसत उम्र किसकी? दस की, दस की औसत उम्र। एक बात बताओ, इन दस छात्रों की औसत उम्र क्या होगी? अच्छा, औसत उम्र होती क्या है? राशियों का योग बटे में राशियों की संख्या। तो इन सब छात्रों की उम्र का योग क्या है? एक सौ पच्चीस। ओके, और ये छात्र कितने हैं? दस, दस का भाग दे दो, बारह पॉइंट पांच वर्ष, साढ़े बारह साल। बोलो साढ़े बारह साल इनकी नई औसत उम्र हो गई। तो बताओ पहले की औसत उम्र क्या थी? बारह साल, और अब कितनी है? साढ़े बारह वर्ष। ये सुनो, यानी औसत उम्र में कितनी वृद्धि हो गई? जीरो पॉइंट पांच, यानी आधे साल की वृद्धि हो गई। अब प्यारे मित्रों, ये तो अपन ऐसे भी कर सकते थे ना, कैसे? देखो, सबकी औसत उम्र कितनी है? बारह वर्ष। अब ये नया बालक कितना आया है? सत्रह वर्ष का।
सत्रह वर्ष का बालक आया है, अगर बारह साल का आता तो कोई दिक्कत नहीं थी, यानी पांच वर्ष ये औसत से ज्यादा लाया है। बात आपको समझ में आ रही है ना, कितना ज्यादा लाया है, पांच वर्ष। सत्रह साल का है, बारह साल इन सबकी औसत थी पहले ही, पहले ही बारह साल इनका औसत उम्र था, ये सत्रह साल का आया है तो बाकी सबके औसत से पांच साल ही एक्स्ट्रा लेके आया है। तो ये क्या करेगा, पांच साल सबको बांटेगा, और पांच साल सबको बांटेगा तो कितने लोगों को बांटेगा, नौ लोग तो ऑलरेडी थे और दसवां वो खुद, क्योंकि सबके बराबर बनना है ना, तो जो भी बंटवारा आएगा वो उसके हिस्से में भी तो आएगा। तो ये पांच वर्ष कितने लोगों में बटेगा अब, नौ पहले वाले एक, ये दस लोगों में, ठीक है। तो औसत में वृद्धि, औसत में वृद्धि बताओ, ये पांच साल जब दस लोगों में बांटे जाएंगे, पांच वर्ष बटे, पांच वर्ष बटे में लोग कितने, दस, तो ये हो गया जीरो पॉइंट पांच वर्ष, यानी हर व्यक्ति के हिस्से में आधा वर्ष शामिल हो जाएगा, आधा वर्ष शामिल हो जाएगा। अब इस चीज को तुम समझो, नया औसत, नया औसत क्या हो जाएगा, आप बोलोगे साहब पहले ही था बारह साल, तो अब औसत जीरो पॉइंट पांच वर्ष बढ़ रहा है ना, तो नया औसत हो गया आपका बारह पॉइंट पांच वर्ष। बोलो हाँ या ना? तो ये चुटकियों का खेल है प्यारे मित्रों, ठीक है। चलिए, तो ये समझ जब अपने डेवलप हो जाएगी तो उस समय बहुत आसान हो जाएगा काम। बाकी ये तरीका तो है ही, बहुत आसान है, आप में से हर व्यक्ति इसको समझ सकता है, ठीक है। चलिए अब आप इसका स्क्रीनशॉट लो। अब प्यारे मित्रों अपन लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, समझना आप, ये है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन और तसल्ली से आप समझना, ठीक है। देखो उन्नीस छात्रों की औसत उम्र पंद्रह वर्ष है। छात्र कितने, उन्नीस, इनकी औसत उम्र पंद्रह वर्ष है। एक नया छात्र जिसकी उम्र दस वर्ष है समूह में शामिल होता है, तो बताइए समूह की नई औसत उम्र क्या होगी। बहुत आसान है, दोनों तरीके से किया जा सकता है। आ, आप इस पैटर्न से करोगे कि छात्र कितने हैं, उन्नीस, ये सुनो, ठीक है, और इनकी औसत उम्र क्या है, कहा गया ना उन्नीस छात्रों की औसत उम्र है पंद्रह वर्ष। छात्र हो गए उन्नीस, औसत उम्र हो गई पंद्रह वर्ष। ओके, तो योग क्या हो गया, उन्नीस इंटू पंद्रह है ना, तो पंद्रह दस डेढ़ सौ और डेढ़ सौ और डेढ़ सौ तीन सौ में कम दो सौ पिचासी, ठीक है ना, दो सौ पिचासी इनका योग हो गया, दो सौ पिचासी वर्ष। अब प्यारे मित्रों क्या बोला है कि एक नया छात्र आया जो दस साल का है, एक नया छात्र शामिल होता है जो दस साल का है, तो अपन लिखेंगे बीसवां छात्र। एक बात बताओ भाई, उन्नीस थे ना पहले, अब एक और आ गया तो बीस छात्र हो गए, और बीसवां छात्र दस वर्ष की उम्र का है। यस नो, बीस छात्रों का योग क्या हो जाएगा, छात्रों की उम्र का योग ये हो गया आपका दो सौ पिचानवे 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 दो सौ पिचानवे वर्ष। भाई दस साल, दो सौ पिचासी पहले था, दस ही हो गया, दो सौ पिचानवे हो गया। अब प्यारे मित्रों नया औसत यानी बीस छात्रों का औसत बताओ, बीस छात्रों का औसत क्या होगा? वही इनकी उम्र का योग बटे में बीस। क्लियर? तो बताओ मुझे इनकी उम्र का योग क्या है? दो सौ पिचानवे। ये सुनो, और अब अब लोग कितने हैं, यानी छात्र हो गए बीस, तो योग बटे में उनकी संख्या बीस का भाग दे दो, तो ये हो गया आपका बीस एकम बीस, पीछे बच गए नौ, नौ पिचानवे हो गए, पिचानवे तो ये हो गया आपका बीस चौक अस्सी, अस्सी और पीछे बच गए पंद्रह, पंद्रह में बीस का भाग पॉइंट सेवन फाइव वर्ष। तो नया औसत आपका क्या हो गया, नई औसत उम्र आपकी हो गई चौदह point seven five, fourteen point seven five years, ये आपकी नई औसत उम्र हो गई। समझ में आई नहीं? बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत आसान है। चलिए अब प्यारे मित्रों देखो, आप इसको जो है ना बहुत ही शॉर्ट वे में कर सकते थे। आप क्या बोल सकते थे, देखो अपन समझते बात को कि भाई उन्नीस छात्रों की औसत उम्र पंद्रह है, जैसे कि एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ ऐसे उन्नीस लोग बैठे, उन्नीस लोग बैठे हैं, इनकी औसत उम्र पंद्रह वर्ष है। ये भी पंद्रह कार, ये भी पंद्रह कार, बराबर करें तो सबको बराबर करें तो ये भी पंद्रह कार, ये भी पंद्रह कार, ये भी पंद्रह कार, सबकी शक्लें पंद्रह की। ये सुनो, ये लोग हो गए आपके उन्नीस। अब बीसवां छात्र आया, मात्र दस वर्ष लाया। ये सुनो, दस वर्ष लाया, तो प्यारे मित्रों इन सबको तो लेने के देने पड़ जाएंगे। बोलो हाँ या ना? ठीक है, जरूर, बिल्कुल निश्चित रूप से पड़ेंगे। ये उसके कितने कम पड़ रहे हैं इनके बराबर होने के लिए, बराबर होने के लिए वो पांच कम है औसत से। भाई औसत उम्र तो दस सॉरी पंद्रह वर्ष है और वो बालक कितने का है, दस वर्ष का है, तो कितने कम पड़ रहे हैं, पांच साल कम पड़ रहे हैं। अब प्यारे मित्रों पचास नहीं पांच, ठीक है, योग में कमी एक प्रकार से समझना पांच की औसत के अनुसार, हालांकि ये लिखना ठीक नहीं है, योग में कमी, चलो है ना, अपन यही मान लेते हैं कि कमी कितनी है, कमी है पांच वर्ष की, और इस पांच वर्ष की कमी का खामियाजा कितने लोग भुगतेंगे, उन्नीस तो पहले थे, एक बीसवा ये भी तो साथ भुगतेगा, तो उन्नीस और एक बीस छात्र है ना, छात्र है कितने, बीस, ओके। तो औसत में कमी, कितनी कमी हुई औसत में? आप कहोगे कि पांच वर्ष कम होने का खामियाजा बीस लोग भुगते ना, तो जीरो पॉइंट दो पांच वर्ष हर को नुकसान उठाना पड़ेगा। प्रत्येक बालक को जीरो पॉइंट दो पांच वर्ष का, इसको जीरो पॉइंट पच्चीस नहीं बोलते हैं ना, मैंने आपको समझाया था एक वीडियो में, इसको बोलोगे जीरो पॉइंट दो पांच, है ना। तो इतना खामियाजा हर को उठाना पड़ेगा। तो नया औसत क्या हो जाएगा? अतः नया औसत, बोलो पहले औसत क्या था? पहले औसत उम्र थी पंद्रह वर्ष, तो पंद्रह वर्ष में से जीरो पॉइंट दो फाइव दो फाइव टू फाइव है ना, zero point two five years. आप देख लेना ना, मैं इसमें जीरो पॉइंट टू फाइव लिखा है, चलो यहाँ नहीं दिख रहा आपको, यहाँ देखो पंद्रह वर्ष औसत उम्र थी, इसमें से आप zero point two five years घटा लो, घटाओगे तो आपके पास क्या आएगा? आपके पास आएगा चौदह पॉइंट सात पांच। ये आपकी नई औसत उम्र है सबकी। ये सुनो, तो इस प्रकार से आप कर सकते हो। और एग्जाम में आपको इतना भी लिखने की कहाँ जरूरत है, सीधी सी बात है कि वो भाई औसत कितना था सबका पंद्रह था, और वो बालक आया वो कितने का है, दस का है, तो पूरे ग्रुप का पांच वर्ष का नुकसान कर दिया उसने। ये सुनो, वरना औसत उनका पर, अगर वो पंद्रह साल का ही आ जाता तब तो औसत में कोई फर्क ही नहीं पड़ता, क्योंकि बाकी सब लोग पंद्रह पंद्रह के बैठे थे, वो भी पंद्रह का आके चुपचाप पास में बैठ गए तो फर्क ही नहीं पड़ा। लेकिन वो बालक जो है दस का ही आ गया, तो ओड लग रहा है ना सब में, सब तो पंद्रह पंद्रह की शक्ल लिए हुए हैं और वो ओड है दस की शक्ल लिए बैठा है। तो अब उसको समान करने के लिए आ, मतलब उसको बराबर करने के लिए पांच कम पड़ रहे हैं ना, तो इस पांच की कमी कितने लोग भुगतेंगे? टोटल बीस पर ये कमी आने वाली है, बीस लोगों पर ये जो है प्रेशर आने वाला है। तो पांच वर्ष का प्रेशर अगर बीस लोगों पे आवे तो हर व्यक्ति को कितना वहन करना पड़ेगा? जीरो पॉइंट दो पांच वर्ष। जीरो पॉइंट दो पांच वर्ष का मतलब है वो इतना औसत कम हो जाएगा, पहले पंद्रह था तो ये कम कर दो, चौदह पॉइंट दो सात पांच वर्ष नया औसत हो जाएगा। ये सुनो, चलिए अब आप इसका स्क्रीनशॉट लो जल्दी से, ठीक है। अब प्यारे मित्रों आगे बढ़ते हैं, एक और क्वेश्चन लेते हैं समझना, अब इससे थोड़ी सी डिफरेंट बात। प्यारे मित्रों ये है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, और समझना तसल्ली से है ना, बहुत आसान है, दो तरीके से हो सकता है, दोनों ही तरीके आप वैसे तो परिचय आपका हो चुका है उनसे। दस व्यक्तियों की औसत उम्र पच्चीस वर्ष है, बोलो व्यक्ति कितने? दस, उनकी औसत उम्र पच्चीस वर्ष है। समूह में एक नया व्यक्ति शामिल होने से औसत उम्र एक वर्ष बढ़ जाती है। समूह में एक नया आदमी आया जिसके परिणाम स्वरूप एक वर्ष उम्र बढ़ गई, औसत उम्र बढ़ गई। बताइए न, बताइए नए व्यक्ति की उम्र क्या है। चलिए बहुत सिंपल है, बहुत आसान है। देखिए बताओ व्यक्ति कितने थे? दस थे। ओके, औसत उम्र क्या थी? पच्चीस वर्ष, ठीक नहीं? दस व्यक्ति थे, औसत उम्र पच्चीस वर्ष थी, तो इनका योग कितना होगा? दस इंटू पच्चीस, ढाई सौ वर्ष। किन का योग? दस व्यक्तियों का औसत उम्र पच्चीस के हिसाब से ढाई सौ वर्ष का योग हो गया। एक नया व्यक्ति ग्रुप में शामिल हुआ जिससे औसत उम्र एक बढ़ गई। ठीक है, हम लिखेंगे एक नया व्यक्ति शामिल हुआ तो नया औसत, सुनो इसने कहा ना एक नया व्यक्ति शामिल हुआ जिससे सबकी औसत उम्र एक वर्ष बढ़ गई। तो अपन ने कहा कि साहब नए व्यक्ति के आने से क्या फर्क पड़ा कि पहले औसत उम्र कितनी होनी होती थी? पच्चीस वर्ष। भाई दस व्यक्तियों की औसत उम्र पच्चीस वर्ष थी, एक नया आया जिससे औसत उम्र एक वर्ष बढ़ गई, तो पच्चीस प्लस एक, नई औसत उम्र क्या हो गई? छब्बीस वर्ष। ये बात आपको समझ में आ गई? नई औसत उम्र छब्बीस वर्ष हो गई, तो अपन लिखेंगे दस व्यक्ति, ये रही ग्यारह, एक ग्यारह व्यक्तियों की उम्र का योग। अब प्यारे मित्रों, पहले तो व्यक्ति दस हुआ करते थे, एक नया आया तो व्यक्ति हो गए आपके ग्यारह। अब ग्यारह व्यक्ति जो है ना, अब इनकी औसत उम्र भी अलग है। पहले दस की पच्चीस हुआ करती थी, लेकिन अब एक एक वर्ष बढ़ गई औसत उम्र, छब्बीस हो गई, तो ग्यारह व्यक्तियों की औसत उम्र है छब्बीस वर्ष। ये सुनो तो गुणा कर लो, ग्यारह छः छियासठ छः, ठीक है, और ये हो गया आपका ग्यारह दूनी बाईस और छः अट्ठाईस, दो सौ छियासी वर्ष। समझ में आई बात? दो सौ छियासी वर्ष किसकी उम्र है? ग्यारह व्यक्तियों का योग है उम्र का। एक बात बताओ, जब व्यक्ति दस हुआ करते थे तब उनकी उम्र का योग क्या हुआ करता था? ढाई सौ। जैसे ही व्यक्ति ग्यारह हुए उनकी उम्र का योग क्या हो गया? दो सौ छियासी। तो अपन योग का अंतर देख लेते हैं। अपन कहेंगे साहब दस लोग हुआ करते तब ढाई सौ योग था उन सबका, ग्यारहवां व्यक्ति क्या आ गया कि योग आपका दो सौ छियासी पे आ गया, तो इसका मतलब नए व्यक्ति की उम्र आ सकती है, बिल्कुल आ सकती है। तो आप लिखोगे नया व्यक्ति, नया नया व्यक्ति कितने का है बताओ मुझे। नया व्यक्ति आपका है दो सौ छियासी वर्ष में से ढाई सौ वर्ष घटा लो, छत्तीस वर्ष का है। ये आपका आंसर है।
It's your answer. ये सुनो, क्लियर आपको समझ में आ गई कि भाई जब ये लोग दस हुआ करते थे इनका योग था ढाई सौ, जब ये लोग ग्यारह हो गए तो इनका योग हो गया दो सौ छियासी, इनका मतलब छत्तीस साल उम्र बढ़ गई। वो किसकी है? वो ग्यारहवें व्यक्ति की ही तो है, ठीक है। अब प्यारे मित्रों इसका जो दूसरा तरीका है वो क्या है, देखो दस व्यक्तियों की औसत उम्र पच्चीस वर्ष है, ओके। देखो एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस, इनकी औसत उम्र कितनी है? पच्चीस, है ना। यानी कि हालांकि इनकी उम्र अलग अलग होगी, कोई बीस साल का होगा, कोई अठारह का, कोई सत्ताईस का, ऐसे होगी, लेकिन औसत उम्र इसने पच्चीस बताई है, यानी कि सबका बराबर कर देंगे तो पच्चीस वर्ष इनका औसत आता है। अब प्यारे मित्रों ये लोग हैं उन्नीस, ओ सॉरी ये व्यक्ति कितने, दस, दस है, एक ग्यारहवां आदमी आया। देखो ये ग्यारहवां आदमी, ये ग्यारहवां आदमी क्या आया कि औसत उम्र सबकी एक बढ़ गई, सबकी एक बढ़ गई। अच्छा इसकी औसत उम्र पच्चीस थी, पच्चीस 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 पच्चीस, ये आदमी नया आया। एक बात बताओ, ये भी अगर पच्चीस साल की उम्र लेके आता तो आकर के पास में बैठ जाता, क्या औसत में कोई परिवर्तन होता? नहीं होता। ये सुनो, लेकिन निश्चित रूप से ये आदमी पच्चीस साल से ज्यादा कुछ उम्र लेके आया है, तभी तो सबका औसत बढ़ा है, यानी उसने बाकी लोगों को कुछ दिया है, है ना। तो दिया कितना है तो उसकी अपन कैलकुलेशन कर लेते हैं। आने वाला व्यक्ति, आने वाला या फिर नया व्यक्ति, आप नया व्यक्ति लिख दो, नया व्यक्ति। कैलकुलेशन कैसे करें? अपन ने कहा साहब इस जगह की पूर्ति करने के लिए पच्चीस वर्ष तो वो लाया ही लाया है, बोलो पच्चीस साल तो वो लाया ही लाया है। इसके साथ में उसने क्या किया है कि सबको एक एक वर्ष दिए हैं, यानी सबका मान एक एक वर्ष बढ़ाया है। एक बात बताओ, पहले लोग कितने थे? दस, एक वो खुद आ गया, यानी अब उसने ग्यारह लोगों के मान में एक की वृद्धि की, तो इसका मतलब ग्यारह इंटू एक यानी ग्यारह वर्ष तो उसने एक्स्ट्रा लाए हैं। क्या ये बात आपको समझ में आई? बाकी सबके बराबर होने के लिए पच्चीस वर्ष चाहिए उसको, लेकिन वो तो ज्यादा लेके आया, इस वजह से सबका औसत एक बढ़ गया है। तो उसने ग्यारह लोगों को एक एक वर्ष दिया है, दस तो पहले थे, एक वो खुद हो गया, खुद की सीट पे भी तो एक वर्ष रखेगा वो, तो ग्यारह वर्ष एक्स्ट्रा हो गए, पच्चीस और ग्यारह छत्तीस वर्ष उसकी उम्र है। कितनी है? छत्तीस वर्ष, ठीक है। चलिए अब आप इसका स्क्रीनशॉट लो। अब पहले में तो समझो, चलो यहां पे तो औसत उम्र एक वर्ष बढ़ गई, अगर आधा वर्ष ही औसत उम्र बढ़ती तो तो तुम क्या कहते कि साहब ये जो ग्यारहवां व्यक्ति है ना, ग्यारहवां व्यक्ति जो है वो औसत से कुछ ज्यादा अमाउंट लेके आया है, जिससे सबकी औसत उम्र आधा वर्ष बढ़ गई, यानी कि पच्चीस वर्ष तो उसने लाए लाए हैं सबके बराबर होने के लिए, लेकिन आधा वर्ष औसत बढ़ गया, इसका मतलब ग्यारह लोगों को उसने आधा आधा साल का बेनिफिट दिया है। तो ग्यारह लोगों के आधा आधा साल का बेनिफिट का मतलब कितना हो गया? साढ़े पांच। तो साढ़े पांच वर्ष वो एक्स्ट्रा लेके आया है, तो पच्चीस और साढ़े पांच और ऐड हो जाते, तो ये उनतीस कितने हो गए, तीस पॉइंट पाँच, ठीक है ना भाई, पच्चीस तो पहले ही थे, साढ़े पाँच और लागे तीस पॉइंट पाँच, ऐसे हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब प्यारे मित्रों मैं आपको एक क्वेश्चन देता हूं जिसको आपको खुद को करना है। पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। प्यारे मित्रों यह है आपका क्वेश्चन, समझो तसल्ली से। नौ व्यक्तियों का औसत भार साठ किलो है, समूह में एक नया व्यक्ति शामिल होता है, परिणाम स्वरूप सभी का औसत भार एक किलो कम हो जाता है, नए व्यक्ति का औसत भार क्या होगा? ठीक है प्यारे मित्रों, चलिए आप इसका भी स्क्रीनशॉट लेना चाहो ले लो, ठीक है। अब प्यारे मित्रों इसको आपको खुद को करना है, ठीक है। अभी मैं नेक्स्ट वीडियो में इसको सॉल्व करवाऊंगा। आप हालांकि सबका आंसर आ ही गया होगा अब तक तो, जो लोग अभी लाइव देख रहे हैं, ठीक है प्यारे मित्रों। तो इस प्रकार की बात है। देखो कितना इंटरेस्टिंग है औसत, बस न केवल औसत बल्कि पूरी मैथ, न केवल मैथ बल्कि पूरी रीजनिंग, न केवल पूरी रीजनिंग बल्कि कोई सा भी सब्जेक्ट, न केवल सब्जेक्ट यानी केवल पढ़ाई की बात नहीं, जीवन का कोई सा भी पहलू, न केवल जीवन का बल्कि ब्रह्मांड की भी हर स्थिति उसके बेस में जाके समझी जाए तो वो पूरी तरह से आपके बस में हो जाती है। समझ पा रहे हैं आप? इसी प्रकार देखो मैंने आपको योग का वीडियो बनाया था, उसमें मैंने आपको बात बताई, आप जो योग करते हैं ना तो वो इसी कॉन्सेप्ट पे काम करता है कि बड़े बुनियादी तरीके से बारीकियों के साथ में आपका आपके ऊपर नियंत्रण पैदा करता है। कॉन्सेप्चुअल तरीके से आप मान सकते हैं उसको, बड़ा क्रमबद्ध तरीके से आपकी सारी ऊर्जाओं को एक्टिवेट करता है, फिर आप माइंड ब्लोइंग पर्सनैलिटी बन जाते हैं। तो प्यारे साथियों इस प्रकार की बात है, आपको बहुत अच्छा लग रहा है, आप बहुत शानदार पढ़ रहे हैं, मैं आपकी कमेंट देख पाता हूँ। आप अपनी बात जो है कमेंट के माध्यम से हम तक पहुँचाते रहिए। क्यों? क्योंकि हम आपसे पर्सनल तो मिल नहीं रहे, आपसे हम बातचीत फ़ोन पे कर नहीं रहे हैं, तो आपको कैसा लग रहा है वो बताने का एक ही माध्यम है, वो है कमेंट बॉक्स, ठीक है। और मैं हमेशा कमेंट बॉक्स देखता हूँ बिल्कुल कि भाई आपकी क्या प्रतिक्रिया आ रही है, ठीक है साथियों। चलिए तो आप अपनी बात को कमेंट बॉक्स में रखिए और अपने दोस्तों को वीडियो भी शेयर कीजिए, है ना, और वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए, बेल आइकन भी दबा दीजिए, ठीक है। इससे अगर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.